हेलो दोस्तों, मैं Rakesh Choudhary आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं Digital tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप देख सकते हैं, हम बात कर रहे हैं RS Aggarwal की हिंदी वाली बुक के बारे में, और हिंदी वाली बुक में हम बात कर रहे हैं यहाँ पर चैप्टर आयतन जो है हमारा उसके बारे में, जिसका पार्ट नंबर थ्री हम देख रहे हैं। तो पार्ट नंबर थ्री क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन से स्टार्ट हो रहा है। देखिएगा part number three, part B का पार्ट थ्री है ये। चलिए, एक सौ बीस सेंटीमीटर लंबे एक रोलर का व्यास है चौरासी सेंटीमीटर, जो कि एक खेल के मैदान को समतल करने के लिए हजार चक्कर लगाता है और पाँच रुपए प्रति वर्ग मीटर की दर से कितना खर्चा हो जाएगा। तो जैसा कि हमें पता है रोलर है तो एक चक्कर में कितनी डिस्टेंस करेगा जितना उसका एरिया होगा, ठीक है। तो एरिया कितना होगा, रोलर इस तरह से होगा, तो अगर ये समतल करेगा, फ्लैट करेगा, तो केवल और केवल इसका कौन सा एरिया काम आएगा, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है इसका, two pi R into H. तो टू पाई आर की बात करूं तो आर नहीं व्यास है हमारे पास, तो व्यास का आधा कर लूंगा तो क्या आ जाएगी आर, जो कि कितनी आ जाएगी बयालीस सेंटीमीटर में है तो ये मीटर में आ जाएगा, ठीक है। इंटू एच की बात करूं, एच कितना 120 सेंटीमीटर, तो 120 सेंटीमीटर से ये मीटर में आ जाएगा। तो ये इतना एरिया जो है फ्लैट होता है एक चक्कर में। ऐसे चक्कर कितने लगा रहा है वो हजार, तो टोटल कितना एरिया होगा फ्लैट, तो हजार से गुणा करके देख लेंगे। तो ये टोटल इतना क्षेत्रफल जो है समतल हो जाएगा हजार चक्करों में। अब जैसा कि मैं देख सकता हूं कि प्रति वर्ग मीटर का खर्चा कितना है, पांच रुपए का, तो ये इतना एरिया आ रहा है जो कि क्या हो रहा है समतल, तो इसको पांच से गुणा कर देंगे तो हमारा टोटल खर्च आ जाएगा। इस कैलकुलेशन से हमारा फाइनली आंसर आ जाएगा। तो क्या है आंसर देखते हैं, देखिएगा। कैंसिल होने के लिए हमारे पास ये चार जीरो से ये चार जीरो गए, और कैंसिल होने के लिए कुछ भी नहीं बच रहा है, तो अब सीधा गुणा ही करना पड़ेगा। तो कर लेते हैं, बारह का पाँच से साठ, फिर साठ का दो से कर लिया तो एक सौ बीस, और सात से ये जा रहा है छह बार, तो ये लीजिए छह, तो बारह के पाँच से साठ हुआ, साठ का दो से किया एक सौ बीस हुआ, और फिर बारह का छह से कर लेते हैं तो सात सौ बीस हो गया, तो ये हो गया सात सौ बीस और ये कितना है बाईस। अब बयासी का बाईस से कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा, जो कि आ रहा है दो का दो से चार, सात का दो से चौदह और दो का दो से चार तो अट्ठारह, फिर एक, सात का दो से चौदह और एक पंद्रह, one five eight four zero rupees जो है पंद्रह हजार आठ सौ चालीस रुपये आपका आ रहा है क्वेश्चन नंबर जो नाइनटीन है उसका। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टू जीरो ट्वेंटी, उसके बारे में क्या कह रहा है ट्वेंटी नंबर देखिए। लोहे के एक खंभे का कुछ भाग एक लंबवृत्तीय बेलन है तथा शेष भाग एक लंबवृत्तीय शंकु है, ठीक है। बेलन तथा शंकु में से हर एक के आधार की त्रिज्या आठ सेंटीमीटर है। इस तरह की आकृति है ये।
ठीक है, तो ये आपको कह रहा है बेलन तथा शंकु में से प्रत्येक के आधार की त्रिज्या आठ है, तो ये कितना है आठ, और ये भी कितना है आठ। बेलनाकार भाग की ऊंचाई आपको कह रहा है दो सौ चालीस है, तो ये हाइट दे रखी है आपको दो सौ चालीस। फिर कह रहा है शंक्वाकार भाग की ऊंचाई छत्तीस है, तो ये दे रखा आपको छत्तीस। चलिए, और आपको क्या कह रहा है, खंबे का भार ज्ञात कीजिए यदि एक घन सेंटीमीटर लोहे का भार साढ़े सात किलो साढ़े सात ग्राम हो। ठीक है, तो देख लेते हैं। तो इसके लिए अगर हम देखें तो आपको इस बेलन का और इस शंकु का आयतन निकालकर जोड़ना है। तो शंकु का आयतन हमें पता है क्या होता है, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर मतलब आठ का स्क्वायर इंटू एच मतलब छत्तीस, प्लस बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर मतलब आठ का स्क्वायर इंटू एच मतलब दो सौ चालीस। तो कुछ कॉमन ले लेते हैं अगर आ रहा हो तो। तो कॉमन आ रहा है यहाँ पर कितना, पाई मतलब बाईस बटा सात, आठ स्क्वायर आठ स्क्वायर मतलब चौसठ, अंदर रहेगा आपके, वैसे ये अंदर यहाँ रहने से पहले इसको कैंसिल कर लेते हैं बारह, तो ये अंदर आ गया कितना बारह, और पाई और आठ स्क्वायर बाहर गया तो ये दो सौ चालीस। चलिए बाईस, ये सात, ये चौसठ और ये दो सौ चालीस और बारह को कर लें तो दो सौ बावन। चलिए अब यहाँ पर हम देख सकते हैं सात से ये कैंसिल कर लूँ, सात से जा रहा है सात चौदह इक्कीस तीन बार, फिर रह गया कितना बयालीस, तो सात से छह बार चला गया। अब आपको ये कह रहा है कि एक घन सेंटीमीटर लोहे का भार साढ़े सात ग्राम है, तो इतना घन सेंटीमीटर आपके सामने आ रहा है। तो एक घन सेंटीमीटर का भार अगर साढ़े सात ग्राम है तो इस पूरे का भार कितना होगा, तो साढ़े सात से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इसका मल्टीप्लीकेशन कर देते हैं साढ़े सात से, ये आ गया ग्राम में। अब अगर आपको किलोग्राम में चाहिए तो इसको एक हजार से हम डिवाइड करवा देते हैं। तो ये लीजिए वन थाउजेंड से इसको डिवाइड करवा देते हैं, यहाँ जगह नहीं हो रही है तो इधर लिख लेते हैं हम, यहाँ पर ये ग्राम में आएगा, किलोग्राम में चाहिए तो इसी को किलोग्राम में लिखना है तो इसी को वन थाउजेंड से डिवाइड करवा देते हैं। तो ये आ जाएगा कितना बाईस चौसठ छत्तीस seven point five divided by one thousand, ये पॉइंट हटेगा तो एक जीरो और आ जाएगा। कर लेते हैं इसको, पच्चीस से गया ये तीन बार, पच्चीस से ये गया चार बार और ये चार सौ, और कुछ कैंसिल हो रहा हो तो उसको भी कर लेते हैं। तो मैं देख सकता हूँ कि ये चला जाएगा चार सोलह।
और फिर चार से, और फिर ये कितना पच्चीस। और कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है तो अब मल्टीप्लाई ही करवाना पड़ेगा। तो देख सकते हैं बाईस का चार से या चार का तीन से कर लें, या ऐसा कर लीजिए बाईस का चार से हो गया तो अट्ठासी, और छत्तीस का तीन से हो जाएगा तो ये हो जाएगा कितना एक सौ आठ। इनका मल्टीप्लीकेशन करवा लेते हैं और फिर ट्वेंटी फाइव से आपको डिवाइड भी करवाना पड़ेगा। चलिए तो कर लेते हैं इसको। तो ये हो जाएगा कितना चौंसठ, फिर ये कितना हो गया आपके ज़ीरो छः और ये कितना आठ। फिर से करवाएंगे वही चीज़ तो ये आ जाएगा आपके वही, तो हम कह सकते हैं कि फोर ये टेन और ये हो गया नाइन तो ये फिफ्टीन और ये वन तो ये नाइन डिवाइडेड बाई ट्वेंटी फोर। इसको हम सॉल्व करेंगे और हमारा आंसर आएगा किलोग्राम में। तो जैसा कि मैं देख सकता हूँ डिवाइड हो रहा है, कितने टाइम चला जाएगा ट्वेंटी फाइव से अगर देखें तो पहले तो तीन बार पचहत्तर, फिर कितना रह जाएगा बीस तो दो सौ, फिर ये चला जाएगा चार और चार कितना आठ बार। ठीक है, फिर हम देख सकते हैं कि अब जा रहा है नहीं तो ज़ीरो लगा लेंगे तो फिर कितना आ जाएगा आपके पास। अब ये हम कैंसिल नहीं जा रहा है तो ज़ीरो लग जाएगा, फिर लगेगा पॉइंट, फिर होगा चालीस तो फिर चला जाएगा ये एक बार। ठीक है, फिर रह जाएगा पंद्रह तो फिर डेढ़ सौ हो जाएगा, तो फिर ये चार और दो छः बार चला जाएगा, तो हम कह सकते हैं तीन सौ अस्सी पॉइंट एक छः किलोग्राम हमारा आंसर आ जाएगा। ये था क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन के बारे में। क्या कह रहा है ट्वेंटी वन, देखिए एक अर्धगोले पर एक खोखला बेलन टिका हुआ है, रखने से एक बर्तन बनता है। अर्धगोले का व्यास जो है वो बारह सेंटीमीटर है तथा बर्तन की कुल ऊंचाई सोलह सेंटीमीटर है, तो बर्तन की धारिता क्या होगी। चलिए, अर्धगोला है आपके पास इस तरीके से, इस पर एक बेलन टिका हुआ है ये इस तरीके से। चलिए, अर्धगोले का व्यास है बारह, तो अगर इसका व्यास बारह है तो त्रिज्या कितनी होगी छः, इसकी त्रिज्या भी कितनी होगी छः, इसकी ऊंचाई कितनी होगी छः, जितनी त्रिज्या होती है उतनी। ठीक है, बर्तन की कुल ऊंचाई सोलह है तो ये दस छः हो चुकी है, तो ये ऊंचाई कितनी हो जाएगी दस, बिल्कुल सही है। तो बर्तन की धारिता क्या होगी, तो पूरे का वॉल्यूम निकालना है, निकाल लेते हैं। अर्धगोले का क्या होता है, आयतन दो बटा तीन pi R square into H, H की जरूरत ही नहीं है इसमें, दो बटा तीन पाई आर क्यूब ही होगा सीधा, छह का क्यूब। ठीक है, चलिए, और बेलन का क्या होता है आपको पता ही है, pi R square into H. Solve कर लेते हैं इसको आराम से।
सीधा 22 बाई सेवन ही बाहर ले लेते हैं और ये हो जाएगा टू बाई थ्री, ठीक है। आप सिक्स का स्क्वायर भी ले लीजिए साथ में, बाहर ले रहे हैं तो फिर ये लीजिए छः का स्क्वायर भी बाहर ले लिया, तो टू बाई थ्री हो गया, टू बाई थ्री और ये मल्टीप्लिकेशन में सिक्स और ये टेन, ये चला गया two times, two into two कितना फोर, और प्लस टेन कर लिया तो फोर्टीन, तो सेवन से फोर्टीन कर लिया हमने टू टाइम्स, तो ये आ गया छः का स्क्वायर छत्तीस और छत्तीस का दो से बहत्तर सेवेंटी टू और उसका ट्वेंटी टू से करवा लेते हैं, तो सेवेंटी टू इंटू ट्वेंटी टू कर लेंगे, ये हो गया चार, फिर ये सात का दो से चौदह और ये चार हो जाएगा आपके कितना, फिर सात का दो से चौदह और एक पंद्रह, वन फाइव एट फोर आपके सामने आंसर आ रहा है। यही आपको पूछा था तो आंसर आ जाएगा one five eight four centimetre cube या घन सेंटीमीटर हम कह सकते हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, उसके बारे में क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं। देखिएगा, धातु की बनी एक गोलाकार गेंद की त्रिज्या है तीन सेंटीमीटर, इसे गलाकर तीन गोलाकार गेंदों में ढाला गया। यदि इनमें से दो की त्रिज्याएं डेढ़ और दो सेंटीमीटर हो तो तीसरे का व्यास क्या होगा। देख सकते हैं इसको, इससे बनी है वो तीनों, तो इसका आयतन जो कि होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब बराबर होगा उन सभी के आयतन के, <clears throat> तो चार बटा तीन पाई आर क्यूब, चार बटा तीन पाई आर क्यूब. तीसरे की नहीं पता है त्रिज्या, तो पहले तो त्रिज्या निकलेगी, उसके बाद में उसका डबल करने पर व्यास निकलेगा। चार बटा तीन पाई से चार बटा तीन पाई तो कैंसिल हो जाएगा, जब यहाँ से चार बटा तीन पाई कॉमन आएगा तब इधर वाले से कैंसिल हो जाएगा। थ्री का क्यूब हमें पता है ट्वेंटी सेवन, वन पॉइंट फाइव, पंद्रह का क्यूब करना है जो कि कितना होता है तैंतीस पचहत्तर, तो पॉइंट के बाद अभी एक है तो पॉइंट के बाद जब क्यूब कर लेंगे तो तीन हो जाएंगे, मतलब थ्री पॉइंट थ्री सेवन फाइव। दो का क्यूब आपको पता ही है आठ, वो आर क्यूब आपको बताना है। चलिए तो सत्ताईस में से सीधा पहले आठ कम हो जाएगा तो सात और एक तो ये उन्नीस हो गया। उन्नीस में से फिर आप क्या कम कर लेंगे तीन, तो उन्नीस में से तीन कम करेंगे तो सोलह होगा। फिर ये जो भी आएगा पंद्रह पॉइंट करके आएगा और पॉइंट थ्री सेवन फाइव है तो ट्वेंटी फाइव करेंगे तो फोर हंड्रेड होगा। फिर ये कितना होगा, फिर ये होगा सिक्स ट्वेंटी फाइव, ये हटेगा डेफिनेटली, तो नीचे आपके तीन जीरो लगेंगे, ठीक है। तो पंद्रह छः सौ पच्चीस है क्यूब <coughs> और नीचे हज़ार है तो हज़ार का तो हमें पता है क्या हो जाएगा दस, उधर से क्यूब रूट हटेगा तो हज़ार का तो दस हो जाएगा। ऊपर जो पंद्रह छः सौ पच्चीस है उसके बारे में बात करते हैं, वो कैसे निकलेगा। पीछे से तीन तीन के पेड़ बनाए, पंद्रह जो है किन दो के क्यूब के बीच में आता है, दो का क्यूब आठ होता है और तीन का क्यूब देखें तो सत्ताईस होता है, दोनों के बीच में ही आ रहा है। ये दो, पीछे क्या है पाँच, पाँच का क्यूब कितना होता है आपको पता है एक सौ पच्चीस, उसका पाँच, तो ये पच्चीस का क्यूब है हमारे पास पंद्रह छः सौ पच्चीस, तो ये आ गया पच्चीस यहाँ पर, तो आर आ गई मेरे पास टू पॉइंट फाइव, तो रेडियस आई है टू पॉइंट फाइव। तो।
हमें रेडियस नहीं, हमें क्या पूछा है, व्यास, जो कि रेडियस का डबल होता है, तो 2.5 का डबल कर लीजिए 5, किसमें चल रहा है, सेंटीमीटर में, और वही हमारा आंसर सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 23, उसके बारे में क्या कह रहा है, 23 नंबर देखिए। एक लंबवर्तीय बेलन तथा एक गोले के आयतनों का अनुपात तीन अनुपात दो है। यदि गोले की त्रिज्या बेलन के आधार की त्रिज्या की दो गुनी है तो बेलन तथा गोले के पृष्ठ क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा बताइए। चलिए, लंबवर्तीय बेलन का आयतन हमें पता है क्या होता है, pi r square into h. गोले का आयतन क्या होता है हमें पता है, चार बटा तीन पाई आर क्यूब. इनका रेशियो हमको दे रखा है कितना, तीन और दो, और कह रहा है गोले की त्रिज्या बेलन के आधार की त्रिज्या की दो गुनी है, तो इसका मतलब ये गोले की त्रिज्या है आर, जो कि उस बेलन की त्रिज्या की दो गुनी है, तो ये आर है, तो ये दो गुनी कितनी, two r, four by three pi r cube. ठीक है, यहाँ तक। चलिए तो अब देखते हैं कुछ कैंसिल हो रहा हो तो बिल्कुल पाई से पाई कैंसिल हो गया, और हम देखें तो कैंसिल होने के लिए क्या होगा, ये थ्री ऊपर जाएगा तो थ्री आर स्क्वायर, फोर, टू का क्यूब कितना आठ, और ये आर क्यूब, और ये थ्री बाई टू। कैंसिल होने के लिए हम यहाँ पर कर सकते हैं, जैसे कि ये थ्री से ये थ्री कैंसिल हो गया, ये चला गया आपके टू टाइम्स, फिर आर स्क्वायर से ये आर क्यूब है तो ये चला गया, एच आ जाएगा आठ, आठ इंटू दो कितना सोलह, सोलह इंटू आर सोलह आर. एच की वैल्यू आर के फॉर्म में आ चुकी है जो कि ये कितनी सिक्सटीन आर. चलिए अब आपको पूछ रहा है बेलन तथा गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात, तो बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है two pi r r plus h, और एच कितना हमारे पास सोलह आर, और गोले के लिए होता है आपको पता ही है फोर पाई आर स्क्वायर, और आर जो है क्या है बेलन की दुगनी है, तो बेलन की त्रिज्या आर है तो दुगनी कितनी टू आर, तो फोर पाई आर स्क्वायर, तो ये लीजिए आर स्क्वायर, पाई से तो ये पाई कैंसिल हो जाएगा, टू से ये फोर टू टाइम्स चला जाएगा, तो ऊपर क्या आ रहा है आपके पास सिक्सटीन आर और ये कितना सेवनटीन आर, और बाहर आर है तो ये हो जाएगा सेवनटीन आर स्क्वायर, और नीचे क्या दिख रहा है टू, ये टू आर का स्क्वायर है तो फोर आर स्क्वायर होगा, फिर उसका डबल करेंगे तो eight r square, r square से आर स्क्वायर कट गया तो सेवनटीन रेस टू एट जो है वो हमारा आंसर आ रहा है, जो कि बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर के बारे में। क्या कह रहा है ट्वेंटी फोर देखिए, किसी लंबवर्तीय शंकु का आयतन एक लंबवर्तीय बेलन के आयतन के बराबर है। शंकु का आयतन होता है एक बटा तीन pi r square into h, बेलन का आयतन होता है कितना pi r square into h. ये दोनों आपस में बराबर है, आर और एच में कोई रिलेशन है तो ठीक है, नहीं है तो r one h one r two h two अभी हम लिख लेंगे। चलिए आपको कह रहा है बेलन 9 सेंटीमीटर ऊंचा है और इसके आधार का व्यास 60 सेंटीमीटर है। व्यास अगर 60 सेंटीमीटर है तो त्रिज्या कितनी होगी 30। ये बेलन के बारे में बात हुई है तो बेलन, अच्छा बेलन के बारे में बात हुई है तो बेलन के लिए एक बटा तीन की जरूरत ही नहीं है। शंकु, अच्छा शंकु भी है, चलिए ठीक है तो फिर ठीक है। बेलन के बारे में बात हुई है तो बेलन के लिए आपको ऊंचाई दे दी और त्रिज्या दे दी, ठीक है। तो पाई आर का मान दे रखा R two H two R one H one लेना पड़ेगा, तो ये कितना है तीस, तो तीस का स्क्वायर, एच टू कितना है नौ, ये लीजिए। बेलन के बारे में जानकारी आ चुकी है। शंकु की ऊंचाई 108 है तो एच वन की वैल्यू भी आ चुकी है 108। चलिए ये एक बटा तीन, ये पाई, और ये आर के बारे में जो कह रहा है कि उसका व्यास ज्ञात कीजिए, मतलब आर निकलेगा तो डबल कर लेंगे तो व्यास भी आ जाएगा। तो ये हो गया आपके आर वन का स्क्वायर। ठीक है, अब कैंसिल होने वाली जो चीजें हैं उनको कैंसिल कर लेते हैं। पाई से ये पाई गया, और कुछ कैंसिल होना हो तो वो भी देख लेते हैं। तो तीन से इसको कर लेते हैं, तीन से ये चला गया कितनी बार, तीन बार, और फिर ये एक हो जाएगा तो कितना अठारह, तो छत्तीस बार। फिर नौ से इसको कर लेते हैं, नौ चौक छत्तीस। ठीक है, क्या हो गया आर वन स्क्वायर बराबर कितना हो गया ये तीस का स्क्वायर, और ये चार है तो नीचे जाकर दो का स्क्वायर भी कहा जा सकता है। तो तीस और दो दोनों पर स्क्वायर है तो तीस बटा दो मतलब पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर हो गया। तो इधर आर वन स्क्वायर बराबर पंद्रह का स्क्वायर है तो आर वन जो है वो आ गई पंद्रह, मतलब रेडियस आई है पंद्रह। हमें रेडियस नहीं व्यास चाहिए, जो कि क्या होता है रेडियस का डबल, तो पंद्रह का डबल कर लेंगे, आंसर आ जाएगा तीस सेंटीमीटर। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, उसके बारे में। क्या कह रहा है पच्चीसवां देखिए, आठ सेंटीमीटर अर्धव्यास, अर्धव्यास मतलब त्रिज्या ही दे रखी है आपको। एक ठोस अर्ध गोले में से अधिकतम आयतन वाला एक गोला काटा जाता है, इस तरीके से है ये। इसमें से अधिकतम आयतन वाला गोला काटेंगे तो ऐसा कटेगा। ठीक है, तो जो अर्ध गोला है रेड वाला जो है उसके लिए रेडियस जो है वो कितनी है, आर है। तो अगर इसके लिए रेडियस में देखूं आर है तो ये आर है। ठीक है, चलिए ठीक है यहाँ तक। अब ये जो आर है तो ये इसकी रेडियस है और यही ऊंचाई है किसकी, अर्ध गोले की, और जो अर्ध गोले की ऊंचाई है वही हमारे गोले का क्या है, व्यास। तो गोले का जो व्यास है एक तरह से वो कितना हो गया, गोले का व्यास हो गया आर सेंटीमीटर. ठीक है, चलिए अब आपको कह रहा है कि अर्ध गोले के आयतन का गोले के आयतन से क्या अनुपात होगा। तो अर्ध गोले का आयतन होता हमारे पास कितना, two by three pi R cube, और गोले का आयतन क्या होता है चार बटा तीन पाई <coughs> आर क्यूब, और आर कितना हमारे पास, आर मैं देखूंगा व्यास अगर आर है तो आर मतलब रेडियस क्या होगी उसकी आधी, तो आर बाई टू, ये क्यूब कैंसिल होने के लिए तो पाई कैंसिल हो रहा है, थ्री कैंसिल हो रहा है, ये कैंसिल हो रहा है टू टाइम्स। फिर क्या रह गया आपके पास ऊपर आर का क्यूब, नीचे क्या रह गया दो आर का क्यूब, और दो का क्यूब आठ, तो बटा के नीचे बटा संख्या कहाँ चली गई ऊपर, ये कैंसिल ये गया, तो आंसर आ रहा है चार बटा एक मतलब चार अनुपात एक, और चार अनुपात एक ही हमारा सही आंसर होगा। तो ये था क्वेश्चन नंबर 25 जो कि लास्ट क्वेश्चन था हमारे इस चैप्टर का। बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के बारे में। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.